हलो फ्रेंट्स वेलकम टू गार्गी क्लासेज डेट आज की 18 दिसंबर 2020 इंपोर्टन आर्टिकल्स देखते हैं इंडियन एक्स्प्रिस के एडिटोरियल और आईडिया पेज से जो आज हम डिसकस करेंगे editorial page पे हम पहले article discuss करेंगे spectrum of choice for the spectrum auction अब start होने वाला है तो उसके बारे में पूरे detail जानेंगे क्या है पुरा मुद्धा, किस तरीके से पुरा process जाएगा यह article किरला में election से related है, बिल्कुल काम का नहीं है यह article आप एक बार पढ़ लेना, इस पर rating जरूर मारना जिसमें यह बताया हुआ है कि फ्रांस में अभी एक mayor ने बहुत सारे women का recruitment कर लिया, hire कर लिया उनको as compared to men, मतलब men's का जो number है उसको out number कर दिया women ने, ठीक है, तो इस वज़े से जो mayor हैं, जिन्होंने यह hiring की थी, उन पर fine लगा दिया गया पेट्रियार की का जो attitude है, वो अभी हमें यहां पर दिखाई देता है जो कि western countries में भी कहीं नहीं prevalent है तो इस article में main चीज तो यही थी, कि women empowerment की जब बात की जाए और उसमें अभी भी कहीं नहीं problems का सामना करना पढ़ रहा है women को तो यह एक example के तोर पे काम आ सकता है, बाकी और कुछ काम का लगा नहीं मुझे इसमें ठीक है, तो यह main काम मैंने बता दी आपको दूसरा हम article discuss करेंगे, let schools open school education के बारे में है, बहुत शांदार article है कि innovative way में इनोंने समझाने की कोशिश की है कि schools को हम किस तरीके से देख पाते हैं यहाँ पर vertical horizontal learning के बारे में बताया है जो कि अपने आप में एक नया concept है, हम जानने की कोशिश करेंगे अच्छे से इस article को फिर है, contagions in the air कि COVID-19 को जिस तरीके से tackle किया गया है इसकी learnings का हम use कर सकते हैं तीबी को control करने के लिए, tuberculosis को control करने के लिए बहुत अच्छा article है, तो यह article भी discuss करेंगे तो तीन article हम editorial page से discuss करेंगे फिर idea page पर अगर बात करें तो देखो यह तो love jihad वाला जो कानून है anti-conversion law, ठीक है, उसके बारे में ही है reading वारना जाओ तो मार्दोबा की यह चीज़े हमने बहुत हत्तक cover कर लिए है यह यहाँ पर मध्यपरदेश के जो मुख्यमंत्री है शिवराज सिंग चोहां जी, उनके द्वारा यह article लिखा हुआ है कि जो यह farmers के लिए जो reforms लाए है, उनके interest के लिए यह already हम बहुत discuss कर चुके तो यह भी नहीं करेंगे यह भी नहीं करेंगे यह वाला जो article है, इसमें हम थोड़ा सा एक idea पिक करेंगे कि किस तरीके से recovery जो है, वो shallow है deep recovery नहीं है इसकी वज़े है कि employment rate जो है वो बहुत ही कम है और है भी, तो नरेगा जैसे schemes जो है वो fulfill कल पा रही है तो actual में जो एक deployment होता है, एक employment होने के बाद में जो outcome मिलना चाहिए हम एक economy में वो नहीं मिल रहा है तो इस article को भी हम थोड़ा बहुत देखेंगे तो चार articles हो गए है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना discussion फर्स्ट आर्टिकल है, spectrum of choice देखो, Wednesday को government ने kick start किया है मतलब अपनी तरफ से starting करती है कि जो auction का process है फोर्जे spectrum का, जिसमें बाइस सो इक्यावन मेगा हर्ट्स का spectrum है, उसकी auction लगेगी और reserve price जो है, जिसको हम 2021 में March आते आते complete हो जाएगा और bidders जो है, वो अपनी तरफ से options declare कर देंगे, कि वो क्या लेना चाहरा है, साथ में इनको bidders को जो खरीदार होंगे उनके लिए एक option भी दिया है कि वो एक बार में पूरा amount देना चाहें, तो दे सकते हैं या फिर कुछ एक certain amount पे करके बचे हुए amount को वो annual installments में convert कर सकते हैं और फिर फिर subsequently वो देरे-देरे pay कर सकते हैं तो ये सारा process है, अब point यहाँ पर है कि center के पास में हमें पता है कि fiscal deficit लगातार बढ़ता चला जा रहा है, उसमें एक वज़े तो है expenditure का बढ़ना और दूसरी वज़े है revenue collection का कम पढ़ना तो इस वज़े से इस auction को जल्दी से जल्दी successfully complete करने के लिए government अपनी तरफ से efforts डाल रही है कि जिससें कि वो अपनी जरुरतों को पूरा कर सके, अपने demand या revenue की जो short fall है, उसको tackle किया जा सके, ओके अब इसमें जो आप देखोगे revenue collecting के लिए government ने other communication services के नाम से भी, मतलब charges लेना है government को, ठीक है जिसमें license fee देना किसी भी telecom operator को, इसके अलावा जो spectrum uses होंगे, उनके क्या-क्या uses हो रहे हैं, उसके हिसाब से भी वो कही ना कहीं charges देने होंगे, जो भी operators हैं, उनके द्वारा किसको, government को, तो ऐसे करके, 2020-21 में total collection government का target कितना है, होना कितना चाहिए, कि 1.33 lakh करोड हो जाए, तो इससे क्या होगा, budget की जो calculations है, वो proper way में next year की जा सकेगी, जो upcoming budget session उसमें, अगर हम इससे थोड़ा सा और इतर जाकर के देखें, तो देखो, auction को लेकर के जितना कुछ enthusiasm दिखाया जा रहा है, कि यहाँ वाकर कहीं कुछ होगा, बट point यहाँ पे आ जाता है, कि यह इतनी जादा high reserve price आपने रखी है ना, 3.92 lakh करोड यह कहीं ना कहीं, तोड़ा बहुत discourage करेगी, bidders को क्योंकि previous experience यह कहता है, कि जब भी reserve prices को जादा रखा गया है, तब poor outcome मिला है, auctions का ठीक है, previous auction के अगर बात करें, जो हुआ था 2016 में, तो उसमें government ने 2354.55 megahertz का जो spectrum था, उसकी sell हो पाया था, क्योंकि reserve price थी, security money थी, वो बहुत ज़्यादा थी, ठीक है और रही साही में हमें पता है, जो adjusted growth, gross revenue जिसके case के चकर में, अभी भारती air tell, और word of an idea, जो है, वो कहीने अगी crisis का सामना कर रहे हैं, तो उनके पास में या, क्योंकि यह जो air tell है, और word of an idea है, इन्होंने request दायर की थी, कि हम फिर इस bid में, हम participate नहीं कर पाएंगे, अगर आप इस तरीके से इतने ज़्यादा prices रखो, क्योंकि हमें already agr, जो obligation हमारे उपर जो supreme court ने verdict दिया था, उसको हमें repay करना पड़ा है, repay कर रहे हैं हम लोग, तो हमारे पास में पैसा नहीं है, इतना ज़्यादा, ठीक है, तो इससे क्या result हुआ, ultimately government को यह जो high price 2016 में रखी गी न, इसका result हुआ कि 67789, ठीक है, इतने करोड रुपए ही उनको मिल पाए, तो telecom companies जो हैना, वो उनको licenses के लिए भी पे करना पड़ता है, अब वो license जो है telecom companies के, वो 2021 में अभी expire हो जाएंगे, तो उसके लिए उनको क्या करना पड़ेगा, renew भी करवाना पड़ेगा, तो उसके लिए भी कहीं न, कहीं ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, तो यह जो existing gaps कि जो demand कहा है, किस तरीके से पूरी fulfill की जा सकती है, दो government को तो पैसे की ज़रुवत है, जो यह companies है, इनको चाहिए spectrum, तो इनको अगर fulfill कर दिया जाए, अगर compliment कर दें, तो ultimately consumer के लिए भी beneficial रहेगा, और market forces के लिए भी सही काम करेगा, ठीक है, demand की अगर बात करें, तो आप देखोगे, जिस तरीके से high price bands की अगर बात करें, तो वहाँ पर uncertainty अपने आप आ जाती है, महेंगाई बढ़ती है, तो वही बात है, हमारे भी normal देखते हैं, तो यहाँ पर एक example देख करके बता रहे हैं, कि 700 मेगा हर्ड के band का अगर हम example लें, ठीक है, जो की more efficient है, इससे ज़्यादा frequency वाले जो भी bands है, other bands की बजाए, ठीक है, क्योंकि यह अपने आप में propagation characteristics बड़ी अच्छी देता है, अब इसमें एक चीज में बता देता हूँ, हर्ड का जो है, यह तो होती है, देको frequency, कल मैंने बता दिया थे concept, वैसे अगर आपको पता ना हो, तो frequency क्या होती है, normally, कि कोई भी wave है, for example यह wave है, तो इस wave में यहाँ से लेकर कि, यहाँ तक का यही जो segment इसको एक cycle बोला जाता है, तो एक second में कितने cycles पास हो रहे हैं, ठीक है, तो वो जाती है, इसके frequency, और यह जो line है, axis, इससे जो upper portion है, यह जो deviation है, इसको बोला जाता है, amplitude, ठीक है, amplitude एक signal की strength को show करता है, तो इस तरीके से propagation characteristics, मतलब 700 MHz का अगर कोई signal होता है, तो वो अच्छे से propagate कर पाता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो कुछ भी circumstances या environmental conditions हैं, उनमें, उनको हिसाब से अगर देखे तो, तो इस तरीके से all India में अगर इसका पूरा वो होता है, auction या फिर बिग जाता है, तो 6568 करोड रुपए गौर्मेंट के हाथ में आ जाते हैं, बट इसमें आप 2016 में देखोगे, तो ओवरोल 43% ही, मतलब ओवरोल 43% की कमी आई थी, जितना auction होना था, उस से 43% की कमी आई थी, तो इसकी वज़े से गौर्मेंट के प्राइस मत रखो, ठीक है, और होता क्या है, फिर बाद में जब मान लो यह जब दो तीन जने एक साथ लाग लगते हैं कम्पिटिशन में, तो उसका रिजल्ट क्या निकलता है, कि मान लो यह है एक कोई particular good, ठीक है, यह स्पेक्ट्रम, जिसकी प्राइस होने चीए, पांच रुपए, ठीक है, अब यह खरीदने वाले चार्जने हैं, A, B, C, D, अब इनके बीच में competition लग गया, और competition लगते-लगते हैं, पता-पढ़ा कि D ने इसको final कर दिया, और जब final किया, तो पता-पढ़ा अब D को, क्योंकि auction 10 रुपए पहुँच गई है, तो इसको बोलते है winner's curse, winner's curse, ठीक है, कि जब intrinsic value से भी ज़्यादा पैसा देना पड़े, तो यह भी कहीना कहीं प्राबलम का कारण बन जाता है, फिर वो काटे में तो already है ही, और फिर auction को finalize करने के चक्कर में फिर वो competition बढ़ते बढ़ते, जो intrinsic value है उस spectrum की, उससे ज़्यादा pay करना पड़ जाता है, उस bid को जीतने वाले के द्वारा, तो यह भी हमारे यहाँ पर market forces के लिए कहीं नुक्सान दायक हो सकती है, कि मान लो airton ने ले लिया, और उसने दे दिया 10 रुपए, ठीका 5 रुपए की जगए 10 रुपए, तो भाई वो तो फिर बाद में नए जो भी plan बनाएगा, ultimately वो तो फिर जो consumers हैं, customers हैं, उन्हीं से तो फिर खरीदेंगे, तो उस case में जो सबसे ज़्यादा पैसे वाला होगा, वो dominate करेगा, for example, geo, अगर वो dominate करेगा, तो फिर बाद में single player आने के बाद में तो आप समझ सकते हो, वो detrimental हो जाएगा, competition के लिए भी और consumers के लिए भी, ठीक है, इसमें आपको एक छोटा सा example बताना चाहूँगा, कि मान लो एक particular एक बंदा है, ठीक है, जैसे geo ने शुरुआत की थी, ठीक है, तो geo की बात करें, कोई भी company की अगर बात करें, तो वो इस तरीके से कर सकते हैं, मानो कि खाना फ्री में मिल रहा है, जितना खाना है, खाओ, खाना भी सबने शुरू कर दिया, पेट बर के खा लिया, बोले रेस्ट भी कर सकते हो, आराम से कोई problem नहीं है, और फिर उसके बाद में, जब सुबह fresh होने का time आया, तो बोले कि toilet charges हैं, भई, तीन सो रुपए पर head, recover हो गया ना, एक सेकंड में, तो ये problem हो जाती है, ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो, Department of Telecommunication जो है, वो इस चीज़ पे 4G auction तो अब मार्स तक complete होने के scope दिख रहे हैं, बाकि देखते हो, होता है क्या, बाकि 5G spectrum को भी finalize करना भ हो रही है, competition चल रहा है मार्केट में, ठीक है, तो वो चीज़ भी complete होना जाए, और governmentices के लिए timeline कहीना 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 भी finalize करने में थोड़ा सा delay कर रही है, बढ़ वो delay ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, और approach जो है उसमें कहीना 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 ये देखने की जरुरत है, कि देखो ये अपने आप में बहुत ही, ठीक है कि चलो ठीक हम पढ़ रहे हैं अभी कि schools फिर से खोली जा रही है कुछ states में, और कुछ states अब plan भी कर रहे हैं कि यहाँ खोल देना चाहिए, बट आप देखते तो फिर भी लगातार कहीना कि ups and downs बनते रहा है, कभी lockdown, कभी unlock हो र ना हुआ है और इसकी मार हम school के बंद होने पर तो लगातार देख पा रहे हैं, ठीक है, और इसके जो consequences है ना हो सकता है अभी ना दिखाए दे, immediately ना दिखाए दे, but long term में हमें कहीना कि इसकी परिशानियों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है, तो आप देख सकते हो कि जब स ने nationwide lockdown लगा था हमारे यहां पर, तब से schools सबसे पहले बंद होने वाले institutions में थे, और अब अभी तक आप देखोगे, बहुत सारे businesses के activities शुरू हो गई है, बट schools अभी भी normal functioning में नहीं आ पाई है, तो ये जो चीज है ना, इस चीज को हम address करने की ज़रुत है, बहुत सारे states न वाइरस की एक wave आ गई और बंद करना पड़े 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 गया schools को, देखें आप, चाहिए कुछ entrance test की exam दे लो, या फिर कुछ optional attendance की बात कर लो, कि हाँ कुछ students आ गए, उनको दूर दूर भी ठाकर की school में पढ़ाई करवा दी, तो वो भी कहीं ना गई है, आप देखो ना कहीं, दुस्वार हो गया था कि वो school पहुँच पाएं, ठीक है, आप देखो कि अभी भी हमें बहुत सारे obstacles का सामना करना पड़ रहा है, कि जिस तरीके सा भी local infections देखे जा रहे हैं, जो second और third wave आ रही है, infections की, ठीक है, उसकी वज़े से बहुत सारी परेशानिया लगती चली जा रही है, तो अभी भी हमें कहीं ना कहीं, एक परिशानी भी है, एक आशा भी है, कि authorities कुछ करेंगी, parents को कहीं डर भी है, कि कहीं बच्चे infected ना हो जाए, तो अब कुछ fundamental points हैं, उन पर हमें ध्यान देने की जरूरत है, सबसे पहली बात, क्या school को हम essential activity consider करते हैं, कि ज essential activity होती, तो इनके बारे में अभी तक बात क्यों नहीं की जा रही है, देखो religious festives की बात कर रहे हो, social activities की बात कर रहे हो, बहुत सारे release निकल रही हैं, market देखो crowded हो चुके हैं, roads busy हो गई हैं, उसके बावजूद schools बंद पड़ी हैं, तो क्या हमने वाकई में essential activity consider कर रखा है, school school को नहीं ना, तो ये ध्यान देने की ज़रूत है, GDP growth rate की बात कर ली, कितने हमने articles देख लिए, बट school और education की जब बात करेना, अभी तक हमने इस पर ध्यान नहीं दिया है, जबकि हमें पता है कि education system अगर proper रहेगा, schooling अगर बच्चों की अच्छी रहेगी, तो long run में development और growth क ensure करने में कोई problem नहीं आती है, पिछले 9 महने की अगर बात करें, तो human interaction, real world में बहुत ही कम होता चला गया है, जो कि अपने आप में बहुत important resource की तरह consider किया जाता है, रही सही में आप देखोगे, कि इस pandemic की वज़े से, interaction भी कब हो रहा है, कि आपने priority decide कर ली, कि हाँ बहुत ह जरूरी काम है, तो बहार निकलेंगे, फिर बातचीत करेंगे किसी से, तो ये activity जो है, social interaction वो और भी कम हो गई, बहुत सारी अलग-अलग societies की बात करें, तो उन्होंने अलग-अलग तरीके से resource को utilize किया है, किसको social interaction को, ठीक है, European model की अगर बात की जाएं, तो European countries ने lockdown भी लग बातार चलती रही है, Denmark और non-way, अपने आप में बहुत important example है, जिन्होंने April और May से ही अपनी स्कूल को बंद नहीं रखा, कैसे भी करके अपनी स्कूल को continue रखा, ने तो वहाँ पर second wave आई, ने third wave आई, मतलब proper maintain रखा गया उनको, social distancing और जो भी sanitization या, जो भी proper way में, एक्दम hygienic way में maintain किया जा सके, UK जर्मनी की बात करें, तो इन्होंने अगस सब्टेंबर में आते आते हैं, अपनी स्कूल को open कर दिया, और वो smoothly काम भी कर रही है, हाँ, बीच में कई बार temporarily बंद कर दिया, पर फिर भी उन्होंने ऐसा नहीं कि permanent ही बंद कर दिया हो, इसी तरीके से, जर्मनी ने dependence किस पे दिखाई, मास टेस्टिंग पे, कि हाँ, ज्यादा ज्यादा टेस्टिंग कराई जाए, और उससे क्या है, चेक किया जाए, कि हाँ, वाकई में कौन कितना ज्यादा vulnerable है, स्कूल की reopening की अगर बात करें, तो देखो, हमें ये धान है कि हाँ, infections बहुत सारे हो सकते हैं, बटे, इनको हम tackle भी तो कर सकते हैं, इनके ओपर हम काम भी तो कर सकते हैं ना, ठीक है, government और school authorities को इसके लिए थोड़ा बहुत काम करने की ज़रा तो उसके लिए कहीं ना कहीं, जो western countries हैं, उनकी government authorities को इसके लिए credit भी जाता है, UK ने अभी second nationwide lockdown imposed किया था, नवंब वो बंद हो जाएंगे, तो यहाँ पर clarity आती है ना, कि Europe में schooling को essential activity की तरह consider किया जाता है, तो यही चीज हमें यहाँ पर learn करने की ज़रुत है, इसके अलावा हम अगर चले, देखो comparison वैसे तो इतना fair नहीं है, क्योंकि हम कोई कहेगा कि western society जो हैं, वो developed हैं, बट फिर भी हम क कुछ ना कुछ चीजे तो देखी सकते हैं, जो हम यहाँ पर apply कर सकते हैं, देखो, हमारे यहाँ schools को support अगर देखें, या फिर budget की अगर बात करें, तो हमारे यहाँ पर schools के लिए funding भी इतनी जादा नहीं मिलती है, एक तो यह बात हमें पता होना चाहिए, दूसरा, कि जो examples ह हैं, जो हमने बहुत सारे western countries के example देखें, उन्होंने भी अपनी schools open रखी, तो हम कह सकते हैं, कि हाँ developed country है, इसलिए, बट एक बात ही है, तो हम consider करी सकते हैं, कि school एक essential activity है, तो utmost priority पे तो at least रखी सकते हैं, कि बच्चे कम से कम अपनी पढ़ाई को तो lose ना करें, कोई और तरीक के निकाले जा सकते हैं, जिन में उनके पढ़ाई continue बन सके, UK के education minister है, उन्होंने बड़ी clearly बोला, कि education की continuity जो है, वो हमारे national की, हमारे देश की priority है, that means continuity of education is a national priority, तो ये जो चीज है ना, ये कहीन है, बहुत important है, even UK की government ने threaten भी करना शुरू कर दिया था, local governments को, local councils को, कि अगर आपने school बंद किया, तो ठीक बात नहीं होगी, तो ये जो चीज जना, clearly समझाती है, कि वाकई में education को western countries ने, particular schooling को essential activity consider कर रखा है, ठीक है, अब इस intent के अलावा हमें, और भी चीजों पर देखने की जरूरत है, कि इंडिया का क्या case है, देखो, हमारे यहाँ पर average distance traveled by student अगर देखें, एक student average निकाली जाए, तो school के लिए कितनी दूरी तैय करनी पड़ती है, तो वो थोड़ी जादा है, दूसरा schools में जो students की population है, उसके density भी बहुत जादा है, क्योंकि number of schools बहुत कम है, तो ये भी कही ना कहीं हमारे लिए थोड़ा सा concerning और difficult हो जाता है, कि किस तरीके से infection के spread को हम रोक सकते हैं, ठीक है, क्योंकि population of students बहुत जादा है, distance travel करना भी बहुत जादा हो, तो vulnerability जादा हो जाती है इंडिया में, तो schools में कुछ changes लाने की जरुरत है, classroom में कुछ arrangements ऐसे करने की जरुरत है, या फिर lunch hours है, आप उनको एक बार थोड़ा सा यूं कर सकते हो क जी बाई, एक management proper हो, कि हाँ social distancing का follow कर रहे हैं की नी बच्चे, ठीक है, आप physical sports के जो activities है, एक बार उनको थोड़ा control कर सकते हो, बट एक वोई चीज़ है, limited social interaction के basis पे हम तरीके से काम कर सकते थे, ये पूरे duration के टाइम पे, ठीक है, और अभी भी किया जा सकता है, साथ में हमे logistical factors में भी ध्यान देने की जरूरत है, हाँ कितना हमारे पास में infrastructure है, पानी पीने की arrangement proper है की नहीं, sanitize करने के लिए sanitizers installed किये हुए है की नहीं, तो ये सारी चीज़े हमें ध्यान में रखने की जरूरत है, और आगे भी रखी जा सकती है, कोई चीज बड़ी नहीं है, बट व पर बोल रहे हैं कि मैं दो दूसरे issues की बात करना चाहता हूँ यहाँ पर, यह तो सारे हैं ही जो भी बात की, इसके अलावा दो और, देखो एक तो decentralization लेकर क्या हो, जो की governance को लेकर के या planning को लेकर के, जो local जो body है, ठीक है, जैसे central government या state level government ये plan ना बना करके, जो local councils हैं, य रखा जा सकता है, और किस तरीके से disease के spread गो रोकना चाहिए, तो जरुरत क्या है, local needs और capabilities को harness करने की, हमें जरुरत है कि एक freedom और flexibility प्रोवाइड करे हम local जो bodies हैं, जैसे कि आप municipal corporation की बात करते हो, municipal council की बात करते हो, तो इनको freedom देने की जरुरत है, ठीक है, तो अपने इसाब से ये तरीके से काम कर सकते हैं, देखो pandemic ने already education को बड़े बुरे तरीके से मतलब disturb किया है, आप कह सकतो हो beaten out किया है, ये जो rot है, rot का मतलब बता है beaten out करना, मतलब बहुत बुरे तरीके से मार पड़ी है education पे, और हमें ये भी पता है कि educational capabilities पर जो है, वो भी कहीं ना कहीं लग possibility कुछ students के पास में है, ज्यादा तर के पास में नहीं है, नहीं है तो फिर बच्चे जो गरी परिवारों से आते हैं, फिर वो child marriage की तरह force कर दिये गए, या फिर labor force में इनको child labor की तरह है, उनको use करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो देखो schools में अगर हम देखें, तो अगर country wide opening होती है, तो वहाँ पर हमें जरुरत है कि teaching जो है, वो proper way में conduct करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, बट हमें जरुरत है कि जो भी जरुरत हैं, उनको हम reassess करें, जो students है, pupils हैं, उनके बारे में हम ध्यान रखें, और attendance जो हैं, उस पर main focus रखें, तो पहला काम क्या हो गया, decentralization of the planning and policy making, ठीक है, दूसरा यहाँ पर issue आता है, कि teaching का जो method है, उसमें, यहाँ पर कुछ economist का study को quote कर रहा है, राइटर, एक तो economist है, यन एलगेन, एक है PRA, काहुक, एक है edry, sliffer, ठीक है, sliffer, इनके according अगर देखें, तो teaching practice को हम divide कर सकता है, सही तरी के समझें, तो एक तो vertical method ह होता है, और एक होता है horizontal method, इसमें बताएंगे, बढ़ आच्छा तरीके से बताया हुआ है, कि vertical method में तो क्या होता है, teacher, students को क्या पढ़ा रहा है, ठीक है, तो students को class ले ली, फिर notes provide कर दी है, फिर उसके बाद में one to one, इनका interaction हो जाता है, यह तो हो गया vertical method, एक होता है horizontal method, जि में students जो हैं, वो एक दूसरे से compete करते हैं, एक दूसरे से discussion करते हैं, और एक corporate करके फिर बाद में study करते हैं, तो अभी जब यह pandemic आया है, तो इसमें यह जो vertical वाला method है ना, इस पर ज्यादा reliance कर दिया, जैसे कि online classes, online classes में क्या होता है जी, दो students के बीच में कोई interaction नहीं है, द हो कि यह वाला जो horizontal learning का method है ना, वो तो बिल्कुल ही eliminated है, है तो dominate क्या कर रहा है, कि वो vertical, तो writer यहाँ पे last में एक ही चीज़ बोल रहे हैं, कि इनमें एक balance लाने की जरुट है, ठीक है, तब जाकर कि long term economy को भी हम stabilize कर पाएंगे, classroom को अगर online से substitute कर देंगे, तो वो देको अच लगातार, covid-19 cases भी वहाँ पर भढ़ रहे हैं, nationwide lockdown भी लगा दिया है, बट आप देखो, एक vaccination strategy पर ब्रिटेन अल्रेडी काम कर रहा है, vaccination सबसे पहले शुरुआत भी ब्रिटेन में ही हुई है, बट आप देखोगे, अभी हमें जरुरत है, कि essential sector की तरह consider करके, school में teachers और जो students हैं, उनको जल्दी जल्दी vaccinate करके, और school की functioning को proper way में on track ले के आया जाए, next article दिखते हैं, next article है, contingents in the air, ये article लिखा हुआ है, Manoj Jain and Suanand Sahu, ठीक है, Union Minister of Health and Family Welfare, हर्श वर्धन जी ने अभी ये चीज़ acknowledge किया है, कि COVID-19 की वज़ज़ से जो tuberculosis के against, TB के against, जो fight चल रहा था, बहुत ही जादा असर पड़ा है, और हुनोंने ये कहा है, कि ये जो deadly virus है, इसने derail कर दिया है, जो हमने decades old हमारा जो पूरा effort चल रहा था, जिसमें scientific attention TV को मिला हुआ था, उसको बिलकुल ही divert कर दिया है, तो ये point यहाँ पर writer बोल रहे हैं, कि बड़ा अच्छा identify किया गया है तो आप देख सकते हो, कि lockdown की वज़े से 30% की कमी देखी गई है, tuberculosis के diagnosis में, लोग पहुँच ही नहीं पाए, सोजनों के अगर TB का था, तो उनमें से 30 जने hospital ही नहीं पहुँच पाए, अपने treatment या अपनी बिमारी को diagnose करवाने से, और अगर government के figure के हिसाप से देखे तो ये च केसे जाएंगे, और totally 3,60,000 TB के patients की death हो सकती है, आने वाले 5 सालों में, तो इस चीज के लिए हमें वाकई में, ये writer जो हैं, वो बोल रहे हैं कि हम इस चीज के लिए agree करते हैं, कि pandemic ने वाकई में जबर्दस setback दिया है, पर ये एक temporary ही है, क्योंकि जो learning हम यहाँ पर देख र तरीके से respiratory element, मतलब जो सास से लेने वाली जो problem होती है, उनको इस तरीके से eliminate करने के लिए काम किया जाएगा, जिसमें TB के लिए vaccine बनने में, आज दशकों बीच चुके हैं, अभी तक vaccine नहीं बन पाया है, जबकि COVID-19 के लिए 9 मैने के अंदर अंदर vaccine डेवलप हो गया, तो य यह practices हमारे लिए बड़ी काम की हैं, तो अब यहाँ पर writer कुछ important arguments दे रहे हैं, जो हमारे लिए यहाँ पर helpful होंगे, answer writing में, कि किस तरीके से यह जो बिमारी का experience है, COVID-19 का, वो हमारे लिए helpful होने वाला है, number one, COVID-19 ने देखो, government institutions और लोगों को, सब को disrupt कर दिया, rattled कर दिया, तरीके से मतलब घात करने वाली नहीं है, टी-बी की अगर बात करें, तो वो भी infectious disease है, वो भी spread होती है, droplets, aerosols, या फिर हम दे सकते हैं, कि respiratory illness से ही related है, और जिसकी mortality rate जो है, वो 13% है, टी-बी की, जबकि COVID-19 की कितनी है, 1.3% है, तो टी-बी तो इसका मतलब और भी deadliest हो गया as compared to COVID-19, 2019 की अगर बात करें, तो टी-बी की वज़े से 1.4 million deaths register की गई थी, globally, COVID-19 जो है, वो इस figure को 2020 में अब take over करने वाला है, तो COVID-19 era में, जो health को attention मिली है, जो priority दी गई है, तो उससे हम कहीं ना कहीं, TB या फिर multi-drug resistant TB है, उनको भी कहीं ना कहीं, एक attention मिलने का scope बनता है, क्योंकि वो भी तो हमारे respiratory system को ही damage करने से related बिमारी है, तो देख सकते हो कि एक greater scope बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जहां government और public जो है थोड़ा सा alert होने वाली है, तो leaders और individuals जो हैं, उन्होंने इस चीज़ को realize भी किया है, कि respiratory disease जो है, वो कितना damage कर सकती है, तो उसको ध्यान information मिलने का scope बन रहा है, एक तो यह argument देते हैं, फिर इसके बाद में दूसरा argument writer चाहिए देना चाहते हैं, masking, social distancing, या फिर आप देखोगे, कि जो cases हैं उनको trace करना, फिर उनकी testing करना, फिर उनको treatment देना, वो जो काम है, वो एक common places में common practice बन के आचुकी, COVID-19 की case में, तो यही त सकता है, जहां doctors और nurses हैं, वो अब mask लगा करके रहेंगे, वो कही ना कही इन चीजों को ले करके बड़ा, एक जल्दी से quickly respond करने की कोशिस करेंगे, और general public जो है, normally, जो हम लोग है, वो भी इन practices को follow करते होई दिखेंगे, तो infection की जो rate है, वो भी कम हो जाएगी, रही जही में जो health system में investment देखा गया है, infrastructure का development होना, infection का control करने के लिए different equipment का लगाना, personal protection equipment का ज्यादा ज्यादा यूज़ करना, तो ये तो आप देख सकते हो ना, TB को control करने में भी यही चीज़े बड़े importantly काम करेगी, तो ये एक learning आ गई, तीसरा argument दे रहे हैं कि COVID-19 के experience ने TB की testing को भी हम क कहीं ना कहीं, scale up कर सकते हैं, modern tools का use करके, देखो, हम COVID-19 का जो testing करवाते हैं, उसमें sample लिया जाता है, normally, उसी तरीके से sample आप कहीं ना कहीं, TB के भी उसी तरीके से sample लिया जाता है, तो क्यों ना, TB हो गया, या फिर COVID हो गया, या इसी तरीके की और जो बिमारिया हैं, उनको combine करके, और आप diagnostic system जो है, उसमें काम properly किया जा सके, जिससे क्या होगा, एक एक तीर से बहुत सारे सिकार हो गए, इसमें simple सी बात ही है, तो उससे क्या हो जाएगा, कि जल्दी से आपको time बिमारी का पता पढ़ जाएगा, और एक sites बनाई जा सकती है, जहां पर community based screening की जा सकती है, कि हाँ इस particular community में TB का ज्यादा prevalence है, COVID का ज्यादा prevalence है, कहने का मतलब combined way में testing हो, tracing हो, ठीक है, एक यह चीज़ बता रहे हैं, और इसका experience हमारे पास में कहीं ना कहीं, COVID-19 ने अच्छे से दे दिया, कि किस तरीके से community में अगर कोई बिमारी का, अगर spread हो जाए, तो इसको tackle क किया जा सकता है, चोथा argument दे रहे हैं, कि COVID-19 के vaccine platforms के अगर बात करें, तो कितना speed से काम किया है, जबकि TB के vaccine candidate को अभी तक भी बनने में कितना time लगा, बहुत ही slow track पर चल रहा है, कई दशक भी चुके हैं, ठीक है, government ने, donors ने, या affected community ने, लगातार अपनी तरफ से effort किया, आ आप देखो, नो मैने के अंदर अंदर मिल गया, आपने को vaccine, ओके, तो इस तरीके से यही चीज हम TB पे भी apply कर सकते हैं, इससे क्या होगा, quickly कहीना के result मिल जाए, क्योंकि ultimately TB भी क्या है, एक respiratory related disease ही है, जो कि droplets हैं या फिर airborne disease हम consider कर सकते हैं, जिसको, और last मैं argument देता है, nationally या फ को priority area में हमेशा से consider किया है, और India में आप देखोगे, तो हमारे याँ पर priorities में consider किया जाने वाला एक point है, कि TB को हमें कैसे भी करके eliminate करना है, COVID-19 ने हमें बहुत कुछ सिखाया है, कि किस तरीके से public health care में, public health system में हमें priorities decide करने की जरुरत है, हमें curative approach और preventive health approach को ध्यान रखने की जरुरत है, ठीक है, invest करने की जरुरत है TB के elimination के लिए, तो ये सारी जो चीज़े हैं ये कहीं ना कहीं आप देख सकते हो, TB को भी tackle करने के लिए काम आ सकती है, तो ये 500 के 500 point बड़े काम के हैं, I hope आपने लिख लिए होंगे, तो health minister ने जो भी कुछ कहा, वो बड़ा अच् gains जो हमारा एक project चल रहा है, उसके trajectory पे हम speed से काम कर पाएंगे, TB elimination को expediate कर पाएंगे, ठीक है, तो इस तरीके से ये article भी खतम होता है, next article है, a shallow recovery, writer है इशान बक्षी, थोड़ा सा इसमें detail कुछ ज़्यादा ही दी हुई है, काम-काम की चीज़े मैं pick कर रहा हूं, आप एक ब rebounding of the economy ये consider की जारी है, कि बड़ी अच्छी recovery हो रही है, faster हो रही है, जितना हमने accept किया था, या हमने estimate लगाया थे, उससे ज़्यादा performance दिखाई जारी है, बट job creations की बात करें, तो वो कहीं ना कहीं ज़्यादा problem का सामना करती हुई, दिखाई दे रही है, इसका पता हमें भ पर तेईस परसेंट से economy, या फिर कह सकते हैं, इसको तो छोड़ो तेईस परसेंट से economy contract कर रही है, जबकि जो business houses है, उनका profit तीस परसेंट से increase हो रहा है, तो भई इसमें तो सीधी सी बात क्या निकली थी, कि इन्होंने जो employers थे, इन्होंने क्या कर दिया, fire किया है लोगों क जौब से निकाल दिया, और जौब से निकालने की वज़े से economy तो contract कर रही है, बट उनका profit जो है, वो ज़्यादा निकल रहा है, कहने का मतलब जितना employment होना चीए था, वो employment उस scale तक नहीं है, राइटर यहाँ पर यह बोल रहे हैं, कि labor market को अगर हम gauge करेगी, इसका मतलब उत formal urban labor forces और फिर बाद में rural labor forces, यहाँ पर अलग अलग तरीके का उनको एक behavior देखने को मिल रहा है, तो EPF का जो data है ना, उसके हिसाब से इन्होंने calculate किया है, अब इसमें जो काम की चीज है, वो यहाँ पर आ रही है, कि आत्म निर्वर भारत अभियान जब से शुरू किया गया है, उसके बाद में job creations हुई है, बट वो भी अभी इतना ज़्यादा काम नहीं कर पाया है, क्योंकि नरेगा का जो data है, वो यहाँ पर हमारे लिए थोड़ा सा काम का हो जाता है, यहाँ पर, कि नरेगा का job card का जो provision है, वो बढ़ता चला जा रहा है, तो यहाँ से clear हो रहा है हैं कि नरेगा में job ज़्यादा मांग रहे हैं लोग इसकी वज़े क्या हो सकती है, तो writer दो वज़े बता रहे हैं, कि एक तो देखो, कि जो migrants वापिस अपने घरों पे पहुँच गए हैं, वो डिमांड कर रहे हैं जो डिमांड कर रहे हैं, एक दूसरे जो rural household हैं, वो भी कह के पास में job की कमी है, इसलिए नरेगा में job की demand आ रही है, job cards की अगर आपर बात करें, तो September मन्त में लगबग लगबग 86.8 लाक new job cards issue किये गए हैं, जो कि पिछले साल के comparison में 37.6 लाक ज़्यादा हैं, तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा एक तरीके से ये job crisis employment crisis है, वो अभी तक भी बना हुआ है, फिर इसी चीज़ को continue कर रहा है, बाकी और चीज़े मुझे कुछ लगी नहीं इस article में, आप अपनी तरफ से एक बार reading जरूर मार देना, मैं इसको थोड़ा set कर देता हूँ screen पे, अगर आपके पास book ना भी हो, sorry paper ना भी हो, तो आप आराम से द screenshot लेलो, score एक बार reading मार लेना, ओके इस तरीके से discussion यहीं खतम होता है अपना, thank you very much